नमस्कार, मैं मंजू रुद्याल और आप देख रहे हैं ONLY NAMO. हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान की स्थिति बहुत ही ख़राब चल रही है, जिसे देख के तो ये लगता है कि पाकिस्तान धीरे धीरे कंगाल की स्थिति कंगाल होने की स्थिति पर आ गया है। क्योंकि ईद के त्यौहार का बता दें, क्योंकि ईद के त्यौहार के आने से कुछ समय पहले ही वहाँ की स्थिति काफ़ी चिंताजनक बन गई है। आपको बता दें, पिछ पिछले कुछ समय से वहाँ की आर्थिक स्थिति इतनी ख़राब है कि जिसके साथ जिसके जिसके कारण उनके ऊपर कर्ज का दबाव बढ़ता गया है। वहीं मंगलवार के आंकड़े के अनुसार अगर हम आपको बता दें तो अमेरिकी डॉलर के मुकाबले पाकिस्तान रुपए की कीमत अब 122 हो गई है। और, और सिर्फ सोमवार को ही पाकिस्तान रुपए की कीमत करीब तीन दशमलव आठ फीसदी तक गिर गई। यानी एक पाकिस्तान यानी अगर पाकिस्तान की तुलना भारत से की जाए तो वह काफ़ी बदतर स्थिति में दिखाई पड़ता है। भारतीय रुपए की कीमत अभी सड़सठ रुपए है, यानी भारत की एक चवन्नी पाकिस्तान रुपए के बराबर हो गई है। और खबरें ये आ रही है कि पाकिस्तान में अगले अगले महीने आम चुनाव होने वाले हैं और अगर पाकिस्तान की स्थिति ऐसी ही रही तो वहाँ की जो चुनाव है वो चुनाव में काफ़ी बड़ा मुद्दा बन सकता है। वहीं वहीं इस तरह की खबरें भी आ रही है कि पाकिस्तान चुनाव के बाद अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आई आईएमएफ से कर्जा मांग सकता है। देश में भुगतान संतुलन संकट की आशंका है। इससे पहले देश 2013 में मुद्रा कोष के पास गया था और अगर पाकिस्तान अगर I am माफ़ कीजिएगा आईएमएफ के पास जाता है तो यह पिछले पिछले पाँच सालों में दूसरी बार होगा। बता दें इससे पहले वहाँ पाकिस्तान इससे पहले वहाँ पर 2003 में गया था। और ऐसी ही खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे ONLY NAMO पर।